धान साहब क्लियर किए कि लोगों ने हवा उड़ा दी है कि मुसलमानों को नीचा करने के लिए या उनको उनके नियम कानून से अलग कर देने के लिए ही यह यूसीसी का प्रस्ताव आया है, यूनिफॉर्म सिविल कोड। मैं आपको बता देना चाहता हूं इस मंच पर ऐसी कोई बात नहीं। दरअसल लड़ाई भारत सरकार वर्सेस आदिवासियों की। अब सवाल है कि एलर्जी किससे होगी, मुसलमानों से होगी ना आदिवासियों से? आदिवासियों से, क्योंकि जब तक आदिवासी रहेंगे भारतवर्ष में इनके जो है हौसले पस्त होते रहेंगे। विभिन्न तरीके से हमको दबाने की कोशिश की जा रही है। तो दूसरा प्रश्न आ गया 14 जून को कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड बनाना चाहते हैं। आखिर ये क्या है, मैं आपको अच्छी तरह से बता दूं। भारत जो है हिंदुत्व की ओर आगे बढ़ रहा है। इसी क्रम में देखेंगे कि भव्य जो है उद्घाटन अगले साल होने जा रहा है राम मंदिर का, स्कूल कॉलेज का नहीं, राम मंदिर का होगा। तो पैरेलल जो संविधान ये लोग चलाने की बात कर रहे हैं, इसलिए देखिएगा कि हमारे संविधान जलाए जा रहे हैं। पता होगा आपको कि दिल्ली में संविधान हमारा जला था। आखिर ये सब क्या है? मैं आपसे बार बार गुजारिश कर रहा हूं कि यह लड़ाई हिंदू और मुसलमान की नहीं है, यह लड़ाई जो है वह हिंदू और आदिवासियों के साथ। ये कन्वर्ट करना चाहते हैं हमको, हर तरह से कन्वर्टेड अगर हो जाए, हिंदू बन जाए हम लोग, तो इनको बात करने में सुविधा होगी कि सारे लोग हिंदू हैं तो यहाँ आरक्षण खत्म, आदिवासी आर्य सब खत्म। अब यहाँ के लोग जो है इस पर जो है राज करेंगे सनातनी व्यवस्था के आधार पर।
Welcome back to Santali Thought.
विभिन्न आदिवासी समाज के लोग एकत्रित हुए हैं, शायद ही कोई ऐसा आदिवासी समाज छूटा हो, बाकी सभी के सदस्य यहाँ आए हुए हैं। आपको विदित होना चाहिए कि इसके पहले हम लोगों ने 3-4 बार मीटिंग की यहीं आसपास में। उस समय हमारा मुद्दा क्या था? उस समय हमारा मुद्दा था धर्म कोड की मांग करना, सेंसस में अलग से धर्म कोड की मांग। इस पर न जाने हम लोग कहाँ कहाँ मीटिंग सीटिंग किए और उस पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई दिल्ली सरकार से या फिर जो है सेंसस कमीशन से, इस पर कोई भी बात अभी नहीं हुई। तो मेरा इसका उदाहरण देने का एक ही कारण था कि पूरे भारतवर्ष में जो आदिवासी समाज है, धान साहब क्लियर किए कि लोगों ने हवा उड़ा दी है कि मुसलमानों को नीचा करने के लिए या उनको उनके नियम कानून से अलग कर देने के लिए ही यह UCC का प्रस्ताव आया है, यूनिफॉर्म सिविल कोड। मैं आपको बता देना चाहता हूं इस मंच पर ऐसी कोई बात नहीं। दरअसल लड़ाई भारत सरकार वर्सेस आदिवासियों की। हम बहुत बार मीटिंग में आपको बोल दिए कि असली यहाँ का जो बाशिंदा है भारतवर्ष की मिट्टी पर, बंगाल की धरती पर, वह आदिवासी समाज, और ये आर्य है, और ये आर्य है, ये सब इतिहास में बताता है कि ये बाहर से आए। अब सवाल है कि एलर्जी किससे होगी? मुसलमानों से होगी ना आदिवासियों से? आदिवासियों से, क्योंकि जब तक आदिवासी रहेंगे भारतवर्ष में, इनके जो है हौसले पस्त होते रहेंगे। विभिन्न तरीके से हमको दबाने की कोशिश की जा रही है। अभी मैंने कहा कि अभी धर्म कोड अभी खत्म नहीं हुआ, उसमें कोई धर्म कोड आया ही नहीं अभी तक। तो दूसरा प्रश्न आ गया 14 जून को कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड बनाना चाहते हैं। आखिर ये क्या है, मैं आपको अच्छी तरह से बता दूं। भारत जो है हिंदुत्व की ओर आगे बढ़ रहा है, भारत जो है हिंदुत्व की ओर आगे बढ़ रहा है। इनका एक पैरेलल संविधान चल रहा है। सभी लोग जानते हैं हमारा संविधान क्या है, बाबा साहब। इनका शासन जो कट्टर हिंदू संस्थाएं हैं, RSS वगैरह, जिससे भाजपा चालित होती है, उनके बिना पत्ते नहीं हिल सकते हैं नरेंद्र मोदी के भी। जब से इंडिया गवर्नमेंट में आई है भाजपा, तब से उसका कारनामा शुरू हुआ। ये 10 साल होने चल रहे हैं, अभी 5 साल और रहेगी, 15 साल। इसी क्रम में देखेंगे कि भव्य जो है उद्घाटन अगले साल होने जा रहा है राम मंदिर का, स्कूल कॉलेज का नहीं, राम मंदिर का होगा। तो पैरेलल जो संविधान ये लोग चलाने की बात कर रहे हैं, इसलिए देखिएगा कि हमारे संविधान जलाए जा रहे हैं। पता होगा आपको कि दिल्ली में संविधान हमारा जला था। आखिर ये सब क्या है? मैं आपसे बार बार गुजारिश कर रहा हूं कि यह लड़ाई हिंदू और मुसलमान की नहीं है, यह लड़ाई जो है वह हिंदू और आदिवासियों के साथ। ये कन्वर्ट करना चाहते हैं हमको, हर तरह से कन्वर्टेड अगर हो जाए, हिंदू बन जाए हम लोग, तो इनको बात करने में सुविधा होगी कि सारे लोग हिंदू हैं तो यहाँ आरक्षण खत्म, आदिवासी आर्य सब खत्म। अब यहाँ के लोग जो है इस पर जो है राज करेंगे सनातनी व्यवस्था के आधार पर। तो यहाँ जो संविधान लागू होगा वह है सनातनी व्यवस्था, उनका जो वर्ण व्यवस्था शुरू से था वही व्यवस्था जो है फिर से वो लागू करने की बात कर रहे हैं। इसकी तैयारी चल रही है। अभी 1-2 महीने के बाद देखिएगा कुछ और आएगा, कैसे इनको दबाया जाए, कैसे इनके खिलाफ जाया जाए। अभी 2-3 महीने के बाद फिर कोई ना कोई एक शगुफा उठेगा, लेकिन मूल में अभी दो, एक हम लोग डिमांड कर रहे हैं धर्म कालम की, और दूसरा जो डिमांड कर रहे हैं वह है यूसीसी के खिलाफ, यानी सिविल कोड ना बनाने। अगर सिविल कोड बनाना ही है तो आप बनाइए, कैसे बनाइएगा आप? हमारे भारत में प्रत्येक प्रांत में आदिवासी भाई हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि जो लिस्टेड होते हैं, लिस्ट, जैसे पश्चिम बंगाल में लगभग 42 आदिवासी लिस्टेड है, 1950 में केवल 5 ही थे, बढ़कर के अभी 42 हुए। और यह भी देखिएगा कि अगर गोंड, मैं गोंड की बात कर रहा हूं, अगर गोंड पश्चिम बंगाल में एसटी कम्युनिटी में आता है तो यूपी चले जाइए, 15-16 अभी क्या बोलते हैं जिलों को छोड़ करके वहां पर लोग ओबीसी में, कहीं पर एससी में है, कहीं पर नहीं है। तो यूनिफॉर्मिलिटी इस पर आनी चाहिए, हमारा दबाव इस पर होना चाहिए कि यूनिफॉर्मिटी अगर करना है तो गोंड अगर आदिवासी है तो पश्चिम बंगाल में भी है, बिहार में भी है, उड़ीसा में भी है और कर्नाटक में भी है। वह आदिवासी है तो आदिवासी है, इसकी लड़ाई हमको लड़नी, यूनिफॉर्मिटी हम चाहते हैं, इसी के लिए तो लड़ाई चल रही है। कहीं पर हमारा संवैधानिक अधिकार दिया जा रहा है और कहीं पर हमारा संवैधानिक अधिकार का हनन कर रहा है। कैसे वो व्यक्ति एसटी ओबीसी हो सकता है? एक एसटी का व्यक्ति वो कैसे ओबीसी हो सकता है? आप छत्तीसगढ़ में चले जाए, मध्य प्रदेश में चले जाए, कर्नाटका में चले जाए, तमिलनाडु में चले जाए, आप उड़ीसा में चले जाए, आप झारखंड में चले जाए, यहाँ एसटी है, तो फिर यूपी में क्यों नहीं या अन्य राज्यों में क्यों नहीं? हमको यूनिफॉर्मिटी उस पर आनी चाहिए थी, या हमारा यूनिफॉर्मिटी उस पर हो, एक धर्म का कोड हो, राजनीति में, शिक्षा में, नौकरी में यूनिफॉर्मिटी आनी चाहिए। यूनिफॉर्म कोड की जब आप बात बोल रहे हो तो यहाँ का आदिवासी 5%, 6%, 1% पर काम करता है, और आप बाहर से आए तो 70%, 50%, 60, अभी तो 10% जो है आपका बन गया है उनका भी। तो कहने का मतलब यही है कि हमें उस पर यूनिफॉर्मिटी चाहिए हर जगह पर। आज का जो मुद्दा ये है कि हम सभी जानते हैं कि यह जो सरकार यह मुद्दा लाई है यूनिफॉर्म सिविल कोड, प्रत्येक आदिवासी, भारत का प्रत्येक आदिवासी इसके खिलाफ, मुसलमान है कि नहीं हमको नहीं मालूम, और उससे लेना देना भी हमको नहीं। अब सवाल है कि उसका प्रतिरोध का जो है वो रास्ता क्या हो, हम कैसे सरकार तक अपनी बात को पहुंचाएं कि हम इसके खिलाफ हैं। धान साहब ने इसका बीजारोपण किया था, बीज भाषा में बोला कि हमारा ये चीज हम कर सकते हैं, हम कहीं धरना दे सकते हैं, हम कहीं डेपुटेशन दे सकते हैं, दिल्ली धरना दे सकते हैं, लेकिन हर राज्य अपने अपने तरीके से अगर धरना देगा तो ज़्यादा सहूलियत होगी। इसलिए कभी बताया कि अभी दिल्ली जाना संभव सबके लिए नहीं, तो हम बंगाल में रहे, हम कलकत्ता में रहे, हम रांची या झारखंड में रहे, तो हमारा रास्ता क्या होगा? मैं धान साहब के प्रस्ताव का पूरा पूरा समर्थन करता हूं।
जो रास्ता उन्होंने बताया, कहाँ चक्का जाम करना है, उदाहरण भी दिया उन्होंने, कहाँ रोड जाम करना है, कहाँ मंत्रालय जाम करना है, तो यहाँ पर ये बातचीत हो, फाइनली हमको क्या करना है और कब कैसे करना है। बाकी बातें फिर कभी होंगी। धन्यवाद।
और एक बार जोरदार ताली होना चाहिए सूरज प्रसाद शाह महोदय के लिए। काफी संक्षेप में मूल बात को हमारे सामने में रखे हैं।
Thanks for watching. Hope you like the video. If you like the video, please like it and subscribe to the channel. Comment even if it's small. If you want to help us, click on the join button. And please share the video with your friends. See you again soon in a new video like this.